Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सिक्स स्टैंडर्ड का geography lesson number one the earth and the graticule. इस लेसन का सेकेंड पार्ट, फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है स्टूडेंट, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको भी ज़रूर देखिए। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो चैनल पे आपको सिक्स स्टैंडर्ड के science, history, civics, geography, English और मैथ्स के भी वीडियोस का प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो चलिए लेसन को स्टार्ट करते हैं। Use figure 1.4 for the following. In the upper portion of the circle at the center X, draw angles of 20 degree V1 X K1 and V2 X K2. K1 and K2 being the points on the circle, draw an ellipse joining K1 and K2. तो हमें नेक्स्ट पेज पे जो डायग्राम दिया है वहाँ पे हमें ये पॉइंट्स दिखाने होंगे। और नेक्स्ट हमें दिया है कि in the lower half of the circle mark angle of 60 degree and name the point on the circle as P1 and P2. Draw an ellipsis joining P1 and P2. तो ये नेक्स्ट पेज पे हमें जो डायग्राम दिया है वहाँ पे ये सारी चीज़ें हमें दिखानी है। तो कैसे देखिए कि हमें क्या दिखाना था, V1 X K1 जो कि 20 डिग्री का होगा। तो देखिए ये है हमारे इक्वेटर, इक्वेटर के लिए हमने पैरेलल लाइन को ड्रॉ किया। तो V1 X K1 दिखाना है हमें 20 डिग्री। तो यहाँ से अगर हम एंगल को मेजर करेंगे तो कुछ 20 डिग्री इस तरीके से आएगा। तो आपको मेजर करके ये 20 डिग्री लेना है। तो V1 X K1, तो ये पॉइंट आएगा हमारा K1। Next exactly इस साइड से हम लेंगे V2 X, उसके बाद यहाँ पे आएगा हमारा K2। तो यहाँ पे आपको दो पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो हम अभी क्या करेंगे, K1 और K2 जो है ये हमारे अर्थ की जो लाइन है यहाँ पे आए, जहाँ पे ये पॉइंट आए हैं, ये इनको हम क्या करेंगे, ज्वाइन करेंगे इस तरीके से। अगर गोल इस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे, ज्वाइन करेंगे इन पॉइंट्स को, तो कुछ इस तरीके से हमारा ये बन जाएगा प्लेन। नेक्स्ट हमें दिया है P1 and P2 point भी हमें लेने हैं कि V2 X P1, V1 X P1 and P2। P1 and P2 अगर पॉइंट यहाँ पे लेंगे V1 X P1, हमें कितना लेना है 60 डिग्री का, तो कुछ 60 डिग्री इस तरीके से आएगा यहाँ तक। और यहाँ से V2 X P2 अगर हम करेंगे तो कुछ इस तरीके से आएगा 60 डिग्री का हमारा यहाँ पे। तो ये होगा हमारा P1 और ये होगा हमारा P2। इनको भी अगर हम इस तरीके से पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमें मिल जाएगा। तो देखिए हमें यहाँ पे क्वेश्चन जो दिए हैं तो उनको पहले समझना होगा कि पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को देखेंगे, आपको डायग्राम ये अच्छे से देखना है तो आपको समझ में आएगा कि K1 K2 का जो डिस्टेंस है या फिर जो यहाँ पे इलिप्स फॉर्म हो रहा है तो ये आपको क्या दिख रहा है, बड़ा दिख रहा है। अगर हम P1 and P2 का जो सर्कल दिखेंगे, देखने वाले हैं तो ये हमें छोटा दिख रहा है। यहाँ पे अगर हम इक्वेटर प्लेन देखेंगे इनके कंपेयर टू, तो देखिए K1 K2 बड़ा दिखेगा और उसके बाद P1 P2 का डिस्टेंस अगर हम देखेंगे तो छोटा दिखेगा। तो ये क्यों होता है वो भी हम देखेंगे।
Compare the distance x k one and x p two, are this distance the same और आर दे डिफरेंट? कि डिस्टेंस जो है एक्स के वन का एंड एक्स पी टू का, कि क्या वो सेम था? तो सेम नहीं था। Now compare the ellipses you have drawn. उसके बाद हमने इलिप्सेस जो थे देखे थे उसको, तो वो सेम थे क्या? नहीं। Which is the larger ellipse and why? क्यों थे वो कि लार्ज जो हमने देखा था कि वी वन एक्स का जो था, V one X one X two का जो हमने पॉइंट ली थे के वन एंड के टू, वो एलिप्स कुछ इस तरीके से हमारा यहाँ पे फॉर्म हुआ था के वन एंड के टू का। डायग्राम आप पहले जो मैंने ड्रॉ किया था उसे ही अच्छे से याद कर लीजिए, कुछ इस तरीके से हमने बनाया था। और यहाँ पे ये के टू वाला, देन ये P one and P two हमने यहाँ पे ड्रॉ किया था। तो यहाँ पे जो है आपको इलिप्सेस समझ में आएंगे कि के वन के टू वाला इलिप्स हमें क्या दिख रहा है, बड़ा दिख रहा है, क्योंकि इक्वेटर जो है हमारा यहाँ पे देखिए पूरा जो अर्थ होता है वो स्पीयर के जैसे है। तो अगर सेंटर साइड में हम देखेंगे, सेंटर का जो लाइन देखेंगे तो वो हमें बड़ा दिखेगा, और पूरा इस तरीके से अगर ड्रॉ करेंगे तो ये पूरा सर्कल सबसे बड़ा दिखेगा इक्वेटर का, जो इक्वेटर की जो लाइन होती है वो सबसे बड़ा सर्कल आएगा। उसके बाद जैसे जैसे अगर हम ऊपर जाएंगे तो ये सर्कल कुछ छोटा छोटा होता जाएगा, इस तरीके से काफ़ी छोटा होता जाएगा। और जो लास्ट वाला रहेगा, जो पोल होता है हमारा नॉर्थ पोल साउथ पोल, एक पॉइंट की तरह दिख जाएगा, जिसे हम south pole and north pole कहते हैं। इसीलिए ये डिस्टेंस जो आपको दिख रहा है या फिर इलिप्स जो दिख रहे हैं के वन के टू वाला एंड जो पी वन पी टू वाला है, इनमें आपको क्या दिखेगा, डिफरेंस दिखेगा, डिस्टेंस कम ज़्यादा दिखेगा, क्योंकि इक्वेटर से अगर हम स्टार्ट करेंगे तो पोल के साइड में जाते हुए ये सर्कल काफ़ी छोटे हो जाते हैं। वही हमें आगे देखना है। पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड, तो जो हमने लाइंस बनाई थी उन्हें ही हम क्या कहते हैं, लैटिट्यूड कहते हैं। You must have realise that the ellipse drawn by joining the 20 degree points is larger than the ellipse that join the 60 degree point, जैसे हमने ऊपर डायग्राम में देखा था। However the distances x k one and x p two are the same, कि x k one and x p two का डिस्टेंस सेम भी अगर हमें दिख रहा है, लेकिन जो एंगुलर डिस्टेंस है ये कम ज़्यादा होने के कारण जो इलिप्स बनेंगे वहाँ पे वो हमें कम ज़्यादा दिखाई देंगे। This is because we are dealing with a sphere, क्योंकि ये स्पीयर है, हमारा अर्थ जो है, ग्लोब जो होता है वो स्पीयर होता है। अगर आप कोई अदर ऑब्जेक्ट लेते हो जिसका शेप अलग होगा तो शायद वहाँ पे सारी चीज़ें सेम ही दिखेंगी, लेकिन स्पीयर होने के कारण ये सारी चीज़ें हमें अलग दिखाई देगी। Note that though these lines appear to be ellipses, ellipses in the diagram or the globe, they are circles. जैसे कि हमने देखा था कि सर्कल्स फॉर्म होते हैं इक्वेटर से अगर हम स्टार्ट करेंगे तो पोल तक जाने तक जो सर्कल्स है वो छोटे-छोटे होते जाते हैं। The circles thus created at some angular, uh, distance from the center of the earth are parallel to one another, hence they are called parallels of these latitudes. तो उन्हें हम क्या कहते हैं, latitudes कहते हैं। The values of parallels are angular measures express in degrees. तो आगे जो डायग्राम दिया है उसको भी हम देखेंगे तो इजीली समझ में आएगा। The degrees of the parallels are measured From the equator as shown in figure 1.5। किस तरीके से डिस्टेंस को मेजर किया जाता है कि जैसे हमने देखा था, ये था हमारा इक्वेटर, इस तरीके से लाइन होगा। अंदर के साइड अगर हम लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये होगा हमारा सेंटर, अर्थ का सेंटर। तो अर्थ सेंटर से हम लोग क्या करते हैं, जो डिस्टेंस होता है उसे मेजर करते हैं। जैसे प्रीवियस हमने जो फिगर देखा था उसमें आपको दिया था कि सेंटर से हम क्या करेंगे, इस तरीके से लाइन ड्रॉ करते हैं तो हमें जो डिस्टेंस है, एंगुलर डिस्टेंस है, एंगुलर डिग्रीज में जिसे हम मेजर करते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इक्वेटर पे आएगा ज़ीरो डिग्री, नेक्स्ट आएगा यहाँ पे जो लाइन है वो है टेन डिग्री, नेक्स्ट है ट्वेंटी डिग्री, फिर थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, इस तरीके से जो है डिग्रीज में मेजर किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे that is why the equator is consider as zero degree parallel, क्योंकि सेंटर कहाँ पे आएगा इक्वेटर के यहाँ पे, तो वहाँ से स्टार्ट करेंगे ज़ीरो डिग्री से। It is the largest parallel and also a great circle, क्योंकि ये स्पीयर शेप है तो एग्जैक्टली सेंटर वाली जो लाइन है वो बड़ी आएगी और जो सर्कल बनेगा वो भी सबसे बड़ा होगा। The angular distance of other parallels toward north and south goes on increasing away from the equator. जैसे जैसे हम नॉर्थ की तरफ जाएंगे, देखिए ये हमारा इक्वेटर का लाइन है और ये सेंटर पॉइंट है, यहाँ से हम जैसे जैसे नॉर्थ की तरफ जाएंगे यहाँ पे तो हमें दिख रहा है कि ये डिस्टेंस जो है एंगुलर डिस्टेंस बढ़ता हुआ दिखेगा। सेम उसी तरीके से अगर हम साउथ पोल की तरफ जाएंगे तो वो भी डिस्टेंस हमें क्या दिखेगा कि एंगुलर डिस्टेंस बढ़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि एंगल्स फॉर्म हो रहे हैं, आपको इजीली समझ में आएगा। ये एंगल्स जो फॉर्म हो रहे हैं ये इंक्रीज होते जा रहे हैं, एटी डिग्री, फिर यहाँ पे नाइन्टी डिग्री, सेम नीचे के लोअर पोर्शन में भी सेम ही आएगा। तो यहाँ पे जो पैरेलल्स लाइन जो है, इस तरीके से जो लाइन जो सर्कल्स बन रहे हैं एक दूसरे को क्या है, पैरेलल है, तो इन्हें ही क्या कहा जाता है, लैटिट्यूड कहा जाता है। Next, the equator bisect the earth into north and south part. The one to the north is called the northern hemisphere and जो साउथ पार्ट होता है उसे साउथर्न हेमिस्फीयर। ये तो फिफ्थ स्टैंडर्ड से आपने पढ़ा हुआ है। Towards the north and south of the equator, parallels of latitude progressively become smaller and smaller on the globe. At the north and south ends of the Earth's axis, they appear as the points. These are called the North Pole and the South Pole, South Pole respectively. जैसे कि हमने देखा, इस तरीके से अगर आप लाइन ड्रॉ करते जाओगे तो आपको दिखेगा कि ये लाइन छोटे-छोटे होते जाएगी इस तरीके से, और फाइनली जो ये सर्कल, ये पूरा सर्कल आएगा इस तरीके से। लेकिन मैंने सिर्फ लाइन ड्रॉ करके दिखाई, अगर आपके पास ग्लोब होगा तो आपको इजीली समझ में आएगा। तो फ्रॉम यहाँ जो सेंटर आएगा, ये एग्जैक्टली जो पोल होते हैं यहाँ तक ये सर्कल एक पॉइंट की तरह बन जाता है, जिसे हम north pole and south pole कहते हैं। While mentioning the value of a parallel, it is necessary to mention whether it is in the northern or southern hemisphere, क्योंकि अगर दोनों हेमिस्फीयर की बात हम करेंगे तो वहाँ पे हमें मेंशन करना होगा कि ये नॉर्थ हेमिस्फीयर में है या फिर साउथर्न हेमिस्फीयर, क्योंकि एंगुलर डिस्टेंस दोनों साइड में सेम ही आने वाले हैं। The parallel from the northern hemisphere are referred as a five degree north, N लिखेंगे, फिफ्टीन डिग्री एन लिखेंगे क्योंकि वो नॉर्थन हेमिस्फीयर में आएगा। अगर हेमिस्फीयर साउथर्न हेमिस्फीयर में है तो हमें क्या लिखना होगा, five degree S southern hemisphere के लिए, फिफ्टीन डिग्री एस इसके लिए, क्योंकि हमने देखा था यहाँ पे इस डायग्राम में कि एग्जैक्टली जो यहाँ पे नॉर्थन हेमिस्फीयर में हो रहा है उसी तरीके से साउथर्न हेमिस्फीयर में भी यहाँ पे क्या आएंगे, ten degree, twenty degree, thirty degree इस तरीके से। तो जो हमने लोकेशन लिया है वो नॉर्थ में है या फिर साउथ में, ये कैसे समझ में आएगा? अगर हमने कोई लोकेशन फोर्टी डिग्री का लिया है तो यहाँ पे हमें फोर्टी डिग्री एन लिखना होगा। अगर हमने साउथर्न का लिया है, साउथर्न हेमिस्फीयर का, तो हमें वहाँ पे फोर्टी डिग्री एस लिखना।
स्टूडेंट लेसन का और भी पार्ट रिमेनिंग है उसे हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तो नेक्स्ट पार्ट को भी ज़रूर देखिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।